नमस्कार दोस्तों, संजय विचारण में स्वागत है। आज हम लोग दो रेसिपी बनाने जा रहे हैं। एक तो हम बनाने जा रहे हैं पपीता का हलवा बोल सकते हो आप, बर्फी बोल सकते हो, जो भी नाम देना है नाम दे सकते हो आप। वो हम लोग इंग्रेडिएंट जो लेंगे, पपीता लेंगे और आलमंड्स लेंगे और बादाम लेंगे, ठीक है। ये आइटम को लेके हम लोग एक हलवा बोल सकते हो आप, बर्फी बोल सकते हो, जो भी नाम देना चाहे दे सकते हो। सो ये एक रेसिपी बनाएंगे। दूसरा रेसिपी ये है चना आलू मिक्स, you can say. और बाकी जगह में लाल मिर्च डाल के अनहेल्दी बनाते हैं, हम लोग एकदम हेल्दी फूड बनाएंगे। इसके लिए हम लोग को चाहिए चना, बॉईल किया हुआ चना और टमाटर, जैसे कि आप जानते हो हम लोग बीज निकाल देते हैं टमाटर का, और दूसरा आलू, एक आलू और प्याज और एक मिर्ची, बस ये रहेगा। Chana mix बोल सकते हो या प्रोटीन मिक्स बोल सकते हो आप, जो नाम देना चाहो दे सकते हो। और ये पपीता के लिए हमने हाफ किलो पपीता लिया है। और सो, बताइए मैं आज कैसा दिख रहा हूँ। संजय भी फिटनेस और संजय भी चैनल देखते रहिए और कमेंट्स कीजिएगा आज कैसे दिख रहा है टी शर्ट में। अल्फा का टी शर्ट लिया था। सो, आप लोगों से तो बात करना जरूरी है क्योंकि आप लोगों का प्यार सपोर्ट मिला। ऑलमोस्ट वन मंथ भी नहीं हुआ, so we are almost around one forty eight. मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों का प्यार सपोर्ट मिल रहा है और आप लोग सब्सक्राइब कर दो इस चैनल को। चलिए हम लोग थोड़ा सा दूध लेंगे, ऑलमोस्ट हंड्रेड एम एल, और दो तीन चम्मच हम लोग घी लेंगे। हम लोग तो ज़्यादातर देसी घी यूज़ करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो गाय का शुद्ध घी हम लोग थोड़ा सा लेंगे, ठीक है। और पपीता को हम रेडी कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। देखिए पपीता को हमने मिक्सर ग्राइंडर में डाल दिया दूध के साथ में। So now it's a thick paste, now we'll cook this, और हम लोग इसको कुक करेंगे। और हम नॉन स्टिक तवा ले रहे हैं, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो एज पर your convenience. और हम लोग देखिए टेबल स्पून आप देख सकते हो, हम लोग एक टेबल स्पून घी लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये चैनल हेल्दी कुकिंग के ऊपर है और हम लोग ज़्यादातर कोई और यूज़ नहीं कर सकते, तो इसको एक चम्मच हमने घी ले लिया है। जैसे कि हमारा घी गर्म हो चुका है, सो हम ये आपका पेस्ट पूरा डाल देंगे और इसको पकने देंगे। और इस पेस्ट को पकने देंगे और जब तक कि ये पपाया पानी छोड़े और इसमें से जो पानी और पूरे पानी सूख ना जाए और घी का लेयर ऊपर से ना आए, तब तक हम इसको पकने देंगे। सो आप लीड बंद करना चाहे आप लीड बंद कर सकते हो, मैं कुछ बंद नहीं करूँगा। आप अगर लीड बंद करना चाहे तो आप बंद कर सकते हो। सो इसको ऐसे ही पकने देंगे हम लोग। तब तक हमारी जो आलमंड और पीनट्स जो भी है, आप मूंगफली और आलमंड्स काट लिए है, रेडी हो गए, ठीक है। चलिए अब चेक कर लेते हैं। ये थिक हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हो कि आपका थिक पेस्ट हो रहा है, ऑलमोस्ट it's cooked. और कुक करना है। और it's a very easy recipe, बहुत ही आसान रेसिपी है। इसके ऊपर हम लोग को सिर्फ ये आलमंड्स का गार्निशिंग करना है बस, और अपना हलवा रेडी या बर्फी, आप कुछ भी बोल सकते हो। सकते हो हमारी पपाया बिल्कुल पक चुका है और it's thick. अब इसको हम लोगों को गार्निशिंग करना है। गार्निशिंग करने के बाद will leave the, हम लोग इसको इस तरह से गार्निशिंग करेंगे। और गार्निशिंग करने के बाद हम लोग इस तरह से लीड लगा के ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। गैस हमने बंद कर दिया है। ये तो एक रेसिपी आज आपकी कंप्लीट हो गई। दूसरी रेसिपी जो हमने बोला है चना प्रोटीन मिक्स, तो चाहे तो फ्रिज में डाल के डीप फ्रिज में दो घंटा डाल के आप खा सकते हो, नहीं तो जैसे हम लोग जैसे पसंद करते हैं इसी को थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं, उसके बाद it will be thick and will have it.
Seriously friends, it's so yummy.
और जुम्बा मास्टर भी हमारे साथ ज्वाइन किया है। She is a Zumba super lady for Zumba, she is one of the best Zumba teacher in Vizag, और उनका भी अपने पास फीडबैक आ रहा है।
सीरियसली गाइस, आप भी इसको ट्राई कर सकते हैं और ये सही में टेस्टी भी है, हेल्दी।
थक गया है तो कुक चेंज। तो अब मैं बनाऊंगी मैं बनाऊंगी चना चने का हेल्दी रेसिपी, मतलब चना सैलेड भी बोल सकते हैं आप इसे। हम इसे
जैसे कि हब्बू ने आपको बताया होगा सभी इंग्रेडिएंट्स के बारे में, और आगे की रेसिपी में आपको बताऊंगी। प्याज को छोटे छोटे टुकड़े में काट लीजिए और टमाटर को भी छोटे छोटे टुकड़े में। अब हम नमक डालेंगे, सिर्फ पिंच ऑफ सॉल्ट, क्योंकि किडनी पेशेंट को नमक खाना मना होता है और जिमर को भी। और black pepper and one tablespoon lemon juice. और इन सभी देखिए कैसे डाल रहे हैं हम लोग। और सभी सभी इंग्रेडिएंट्स को चाशनी के ऊपर डाल दीजिए एक बर्तन में और उन सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसमें हमने एक टेबलस्पून लेमन जूस, नमक, पिंच ऑफ सॉल्ट सब और वही डाला हुआ है। और अगर आप चाहे तो इस पे आप ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हो और कैप्सिकम भी डाल सकते हो। मैंने इस पर कुछ नहीं डाला। और हाँ, जो किडनी पेशेंट है वो ये टमाटर ज़्यादा ना खाए, क्योंकि उनका यूरिक एसिड बढ़ने का डर होता है, यूरिया बढ़ने का डर होता है।
नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे ऐसे अच्छी अच्छी रेसिपी बनाते हुए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा।